Happiest mind India के अंदर IT company की बात करें तो हैप्पीएस्ट माइंड बहुत ही तेजी से ग्रो करने वाला एक IT company है और हाल ही में कंपनी का रिजल्ट के बाद ये कंपनी और भी ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। और हैप्पीएस्ट माइंड एक ऐसा कंपनी है जो फ्यूचर IT technology के ऊपर काम करते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग जानने की कोशिश करेंगे कि क्या क्या कारण है जिसके चलते आप हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर निवेश कर सकते हैं, वो भी लॉन्ग टर्म के हिसाब से। हैप्पीएस्ट माइंड एक ऐसा कंपनी है जो particular company latest technology based platform के ऊपर काम करते हैं। कंपनी इंडिया के साथ साथ USA, Middle East, UK, Australia जैसे बड़े बड़े कंट्री में भी अपना काम करते हैं। तो जैसे कि आप स्क्रीन में देख पा रहे हैं कि हैप्पीएस्ट माइंड ब्लॉकचेन के साथ साथ cloud computer, IoT service, automation, robotic, security service, ऐसा कुछ सर्विस कंपनी प्रोवाइड करते हैं। हैप्पीएस्ट माइंड का फंडा ऐसा है कि फ्यूचर में जो भी बिजनेस डिजिटली मोटिवेट रहेगा उस पर्टिकुलर बिजनेस के अंदर ये पर्टिकुलर कंपनी काम करेगा। हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर निवेश करने का और एक जो मेन कारण है वो है कंपनी का मैनेजमेंट। मिस्टर अशोक सूटा के बारे में शायद आप लोगों ने सुने होंगे। मिस्टर अशोक सूटा जी पहले भी माइंडट्री जैसे बड़े कंपनी का यहाँ पे MD रह चुके हैं। साथ ही साथ विप्रो जैसे बड़े कंपनी में भी एज अ CEO काम कर चुके हैं और अभी हैप्पीएस्ट माइंड को ये पर्टिकुलर पर्सन लीड कर रहे हैं। तो आप सोच सकते हैं किस तरह से मैनेजमेंट यहाँ पे स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा है। इसके चलते आप मैनेजमेंट के ऊपर पूरा भरोसा दिखा सकते हैं। साथ ही मैं आपको बता दूं कि इंडिया के अंदर 100 great people as a manager 2021 में इसका नाम भी आया था। हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर निवेश करने का दूसरा रीजन ये भी हो सकता है कंपनी का रेवेन्यू। अगर कंपनी का रेवेन्यू देखेंगे तो पिछले 2 साल से 25.8% CAGR की दौर से ये ग्रो कर रहा है। उसके बाद यहाँ पे और एक रीजन कंपनी का मार्जिन, जिसके चलते आप हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर निवेश कर सकते हैं। Happiest mind future IT technology के ऊपर काम करने के चलते यहाँ पे अच्छा खासा एक मार्जिन कंपनी यहाँ पे होल्ड कर सकते हैं, जिसके कारण क्या हो जाता है कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से यहाँ पे ग्रो कर पाता है। हैप्पीएस्ट माइंड का जियोग्राफिकल एक्सपेंशन भी एक कारण हो सकता है हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर निवेश करने का। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि अमेरिका के अंदर 65% कंपनी यहाँ पर रेवेन्यू अर्न कर रहे हैं, लेकिन ये जो डिपेंडेंसी अमेरिका के ऊपर वो धीरे धीरे यहाँ पे कंपनी कम कर रहे हैं और इंडिया एंड दूसरा कंट्री के ऊपर अपना जो डिपेंडेंसी है उसको इंक्रीज कर रहा है। तो हैप्पीएस्ट माइंड का जो बिजनेस है वो डाइवर्सिफाइड है बहुत सारा कंट्रीज के अंदर, लेकिन ये भी है कि डिपेंडेंसी यहाँ पे कम करना भी चाहिए अमेरिका के अंदर, वो कंपनी कर रहा है। तो ये भी एक कारण है जिसके चलते आप हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर निवेश कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के हिसाब से।
आज से 2 साल पीछे आप देखेंगे तो यूएसए से हैप्पीएस्ट माइंड 77% का रेवेन्यू अर्न करता था, वो यहाँ पे धीरे धीरे कम करते हुए अभी कितना बच गया है 66.4%। लेकिन आप इंडिया देखिए, वहां पे इंडिया ग्रो कर रहा है। यूरोप देखिए, यूरोप के अंदर भी यहाँ पे कंपनी अपना रेवेन्यू वहां पे ग्रो कर रहा है। तो बहुत ही पॉजिटिव है हैप्पीएस्ट माइंड के लिए। उसके बाद और एक यहाँ पे मेन रीजन है जिसके चलते हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर आपको लॉन्ग टर्म के अंदर निवेश करना चाहिए, वो है कंपनी यहाँ पे कस्टमर बेस। आप देख पा रहे हैं कि 2020 में हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर 157 कस्टमर था, एक्टिव कस्टमर की मैं बात कर रहा हूं। उसके बाद 21 में कितना हुआ 173, 22 में कितना हुआ 206। यानी कि यहाँ पे जो कस्टमर ग्रोथ है ये बहुत ही अच्छी तरह से हैप्पीएस्ट माइंड कंट्रोल कर रहा है। तो बहुत ही बढ़िया बात है हैप्पीएस्ट माइंड के लिए। जब बात यहाँ पे क्लाइंट का आता है तो ये तो पता होगा कि जितना भी बड़ा बड़ा क्लाइंट रहेगा वहाँ पे ऐसे IT companies यहाँ पे ज़्यादा चंक पैसा ले पाता है। तो यहाँ पे मिलियन डॉलर कस्टमर की बात करिए, 1 मिलियन डॉलर से लेके 10 मिलियन डॉलर के अंदर जितना भी कस्टमर 2020 में था वो यहाँ पे अच्छी तरह से ग्रो हो रहा है। तो 2020 में 25 टोटल मिलियन डॉलर यहाँ पे कस्टमर था। नेक्स्ट ईयर कितना हुआ 26, लेकिन फाइनेंशियल ईयर 2022 देखिए यहाँ पे 38 हो गया है। तो बेहतरीन ग्रोथ हैप्पीएस्ट माइंड ने यहाँ पे बड़े बड़े कस्टमर के एक्विजिशन के साथ यहाँ पे दिखाया है।
Subscribe now and press the bell icon.
आज से 2 साल पीछे आप देखेंगे तो यूएसए से हैप्पीएस्ट माइंड 77% का रेवेन्यू अर्न करता था, वो यहाँ पे धीरे धीरे कम करते हुए अभी कितना बच गया है 66.4%। लेकिन आप इंडिया देखिए, वहां पे इंडिया ग्रो कर रहा है। यूरोप देखिए, यूरोप के अंदर भी यहाँ पे कंपनी अपना रेवेन्यू वहां पे ग्रो कर रहा है। तो बहुत ही पॉजिटिव है हैप्पीएस्ट माइंड के लिए। उसके बाद और एक यहाँ पे मेन रीजन है जिसके चलते हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर आपको लॉन्ग टर्म के अंदर निवेश करना चाहिए, वो है कंपनी यहाँ पे कस्टमर बेस। आप देख पा रहे हैं कि 2020 में हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर 157 कस्टमर था, एक्टिव कस्टमर की मैं बात कर रहा हूं। उसके बाद 21 में कितना हुआ 173, 22 में कितना हुआ 206। यानी कि यहाँ पे जो कस्टमर ग्रोथ है ये बहुत ही अच्छी तरह से हैप्पीएस्ट माइंड कंट्रोल कर रहा है। तो बहुत ही बढ़िया बात है हैप्पीएस्ट माइंड के लिए। जब बात यहाँ पे क्लाइंट का आता है तो ये तो पता होगा कि जितना भी बड़ा बड़ा क्लाइंट रहेगा वहाँ पे ऐसे IT companies यहाँ पे ज़्यादा चंक पैसा ले पाता है। तो यहाँ पे मिलियन डॉलर कस्टमर की बात करिए, 1 मिलियन डॉलर से लेके 10 मिलियन डॉलर के अंदर जितना भी कस्टमर 2020 में था वो यहाँ पे अच्छी तरह से ग्रो हो रहा है। तो 2020 में 25 टोटल मिलियन डॉलर यहाँ पे कस्टमर था। नेक्स्ट ईयर कितना हुआ 26, लेकिन फाइनेंशियल ईयर 2022 देखिए यहाँ पे 38 हो गया है। तो बेहतरीन ग्रोथ हैप्पीएस्ट माइंड ने यहाँ पे बड़े बड़े कस्टमर के एक्विजिशन के साथ यहाँ पे दिखाया है।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.